हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel TargetCivilServices में। आज है 14 मई और आज के इस लेक्चर में 14 मई से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनने वाले हैं सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही दोस्तों इन करंट अफेयर्स के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। और दोस्तों वीडियो के एंड में हम बात करेंगे डेली जी के तड़का डोज 75 की। यहाँ पे हम दोस्तों ऐसे सेलेक्टेड क्वेश्चन करते हैं जो आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड मतलब एचपीसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक कौन बने हैं। यह बन गए दोस्तों पुष्प कुमार जोशी। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1। तो दोस्तों Pushp Kumar Joshi Hindustan petroleum corporation limited के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक बन गए हैं। इन्होंने मुकेश कुमार सुराना का स्थान लिया है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है यह दोस्तों तेल और प्राकृतिक गैस निगम की एक सहायक कंपनी है जो भारत सरकार के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के स्वामित्व में है। इसकी स्थापना 1974 में की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। तो याद रखना आपको कि कौन बन गए दोस्तों एचपीसीएल के नए अध्यक्ष और सीएमडी, तो यह पुष्प कुमार जोशी बन गए हैं। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं जो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन किए थे उनके रिवीजन की। रिवीजन का पहला क्वेश्चन है पुलित्जर पुरस्कार 2022 से कितने भारतीय फोटोग्राफर को सम्मानित किया गया था? तो यह सम्मानित किया गया था दोस्तों 4 भारतीय फोटोग्राफर को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2। क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने गुवाहाटी में असम पुलिस को प्रेसिडेंट कलर्स पुरस्कार से सम्मानित किया है? यह सम्मानित किया है दोस्तों गृह मंत्री अमित शाह जी ने। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बिलियन अमेरिकी डॉलर का वार्षिक राजस्व हासिल करने वाली पहले भारतीय कंपनी कौन सी बनी है? यह बनी है रिलायंस इंडस्ट्री। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवाती तूफान का नाम आसानी किस देश ने रखा है? यह रखा है दोस्तों श्रीलंका ने। करेक्ट आंसर है अगला क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में आदि महोत्सव 2022 कहां पर शुरू हुआ है? इसकी शुरुआत की गई है दोस्तों मंडला मध्य प्रदेश में। करेक्ट आंसर है ऑप्शन। आपके अगला क्वेश्चन है कि विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो विश्व थैलेसीमिया दिवस है यह प्रतिवर्ष 8 मई को मनाया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज खेल महासंघ जूनियर, जूनियर विश्व कप 2022 का जो आयोजन है दोस्तों वह कहाँ पर शुरू हुआ है? इसकी शुरुआत हुई है जर्मनी में। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2022 मतलब नेशनल टेक्नोलॉजी डे 2022 कब मनाया गया है?
यह मनाया गया है 11 मई को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। और अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दें, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। क्वेश्चन है दोस्तों कि एशियाई चुनाव प्राधिकरण संघ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? यह चुना गया दोस्तों हमारे देश भारत को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मनीला फिलीपींस की राजधानी में कार्यकारी बोर्ड और महासभा की हाल ही में हुई बैठक के दौरान भारत को 2022-24 के लिए एएईए के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। मैं आपको बता दूं कि उपचुनाव आयुक्त नितेश व्यास की अध्यक्षता में भारत के चुनाव आयोग के तीन सदस्यीय प्रतिमंडल ने बैठक में दोस्तों भाग लिया है। और इससे पहले दोस्तों भारत 2011 से 13 तक और 2014 से 16 तक अध्यक्ष रहा था। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ऐसे ही चुनाव प्राधिकरण संघ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है, तो मतलब हमारे देश भारत को चुना गया है। करेक्ट आंसर है दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन टू। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि भारत का पहला जैविक कचरे से चलने वाला इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर खुला है? दोस्तों इसे खोला गया है मुंबई महाराष्ट्र में। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों मुंबई के हाजी अली में भारत का पहला बायोगैस आधारित इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन शुरू किया गया है। इस नए चार्जिंग स्टेशन का जो उद्घाटन है वह महाराष्ट्र सरकार के पर्यावरण और पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने इसका शिलान्यास किया है। यह बायोगैस दोस्तों आधारित इलेक्ट्रिक व्हीकल वाहन चार्जिंग स्टेशन स्ट्रीट लाइटों को बिजली देने के साथ साथ इलेक्ट्रिक वाहनों को भी चार्ज करेगा। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है कि भारत का जो पहला जैविक कचरे से चलने वाला जो इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन है यह कहाँ पर खुला है दोस्तों? तो मुंबई महाराष्ट्र में। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है पूर्व केंद्रीय मंत्री पंडित सुखराम का निधन हो गया है। दोस्तों इनका जो संबंध है वह किस राज्य से था? तो दोस्तों इनका जो संबंध है वो हिमाचल प्रदेश से है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। और आप देख सकते हो ये है दोस्तों पंडित सुखराम जो कि पूर्व केंद्रीय मंत्री थे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इन्होंने अपना जो राजनीतिक सफर है वह उन्नीस से शुरू किया था। पांच बार यह राज्य विधानसभा चुनाव जीता है और इन्होंने तीन बार संसदीय चुनाव भी जीता है। मैं आपको बता दूं कि नरसिम्हा राव की सरकार में वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक देश के टेलीकॉम मिनिस्टर भी रहे हैं। के पद पर रहते हुए दोस्तों भ्रष्टाचार करने के लिए अदालत ने इन्हें वर्ष 2011 में पाँच साल की जेल सजा सुनाई थी। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये जो पंडित सुखराम जी है इनका जो संबंध है दोस्तों वह किस राज्य से था? तो हिमाचल प्रदेश से। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं?
यह बन गए दोस्तों राजीव कुमार। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है राजीव कुमार, जिन्हें भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है। दोस्तों राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया है और वे 15 मई को अपना कार्यभार ग्रहण करेंगे। केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने ट्वीट कर यह जानकारी दी थी। कानून मंत्री ने दोस्तों ट्वीट में लिखा था कि संविधान के अनुच्छेद 324 के खंड दो के अनुसार राष्ट्रपति ने राजीव कुमार जी को 15 मई 2022 से मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन फोर राजीव कुमार। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 2022 कब मनाया गया है? दोस्तों यह मनाया गया था 12 मई को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो दुनिया भर में 12 मई को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नर्सिंग दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों इस दिन को फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्म हुआ था, जिन्हें मॉडर्न नर्सिंग का संस्थापक माना जाता है। उनके जन्म दिवस के मौके पर दुनिया भर की सभी नर्सों का सम्मान करने और उनके परिश्रम और सेवा के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। बात करें हम अंतर्राष्ट्रीय नर्सिंग दिवस 2022 की थीम की, तो ये है दोस्तों a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health. यह इस वर्ष की थीम है जो आपको याद रखना है। तो याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 2022 कब मनाया गया है, तो यह 12 मई को मनाया गया है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? यह बन गए दोस्तों रानिल विक्रम सिंह। करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो ये है रानिल विक्रम सिंह। दोस्तों रानिल विक्रम सिंह श्रीलंका के 26वें प्रधानमंत्री बन गए हैं। रानिल विक्रम सिंघे ने दोस्तों महेंद्र राजपक्षे का स्थान लिया है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं श्रीलंका की, तो श्रीलंका की जो राजधानी है दोस्तों वह श्री जयवर्धनपुरे कोटे है। श्रीलंका की करेंसी की बात करें तो यह रुपया है और राष्ट्रपति कौन है दोस्तों, तो गोतबाया राजपक्षे है। तो यह सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है श्रीलंका से जो आपको याद रखना है। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है कि महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का जो आयोजन है दोस्तों वह कहाँ पर शुरू हुआ है? इसका आयोजन शुरू हुआ है इस्तांबुल तुर्की में। करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे? ऑप्शन टू। तो दोस्तों बारहवें आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का जो आयोजन है वह इस्तांबुल में हुआ है। इस आयोजन में रिकॉर्ड तिरानवे देशों के 400 अधिक मुक्केबाज भाग लेंगे, जो इस प्रतिष्ठित आयोजन की दोस्तों बीसवीं वर्षगांठ का भी प्रतीक है। मैं आपको बता दूं इसका आयोजन स्थल है इस्तांबुल तुर्की। और साथ ही आपको याद रखना है यह कौन सा संस्करण आयोजित किया है, तो बीसवां। याद रखना है आपको कि महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन इस्तांबुल तुर्की में शुरू हुआ है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं आईबीए मतलब इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की, जिसकी स्थापना 1946 को की गई थी और इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष दोस्तों उमर नजरोविच क्रेमलेव है। तो यह सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन से जो आपको बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की, जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है।
और दोस्तों बात
क्वेश्चन है कि दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं, इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। और साथ ही यहाँ पे दोस्तों दक्षिण कोरिया की करेंसी क्या है और यहाँ की जो राजधानी है वो क्या है, इसका जवाब भी आपको कमेंट सेक्शन में देना है। यहाँ पे हम दोस्तों बात करते हैं आज के डेली जी के तड़का डोज 75 की। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं, हम ऐसा सेलेक्टेड क्वेश्चन करते हैं जो आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है आपके लिए, भारतीय संसद के पहले स्पीकर कौन थे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारतीय संसद के जो पहले लोकसभा अध्यक्ष थे उनका नाम है जीवी मावलंकर। याद रखना नाम क्या है, जीवी मावलंकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेनरी बुकेरल ने किसकी खोज की थी? दोस्तों हेनरी बुकेरल ने रेडियोधर्मिता की खोज की थी। याद रखना किसकी खोज की थी, रेडियोधर्मिता की। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि हमारे शरीर में आनुवंशिकता की इकाई को क्या कहते हैं? तो इसे दोस्तों जीन कहा जाता है। याद रखना क्या कहा जाता है, आनुवंशिकता की इकाई को जीन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ब्रह्मांड के अध्ययन को कॉस्मोलॉजी कहते हैं। ये नाम याद रखना दोस्तों, क्या कहते हैं, कॉस्मोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विश्व का जो सबसे शुष्क मरुस्थल है उसका नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है अटाकामा मरुस्थल। याद रखना कौन सा नाम है इसका, तो अटाकामा है, जो कि विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि लूनी नदी किस पर्वत श्रृंखला से निकलती है? तो लूनी नदी दोस्तों अरावली पर्वत श्रृंखला से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विजयनगर शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ था? तो यह बसा था दोस्तों तुंगभद्रा नदी के तट पर। विजयनगर शहर किस नदी के तट पर बसा है? तो तुंगभद्रा नदी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोधी सल्तनत के शासक किस मूल के थे? तो दोस्तों यह अफगान मूल के थे। लोधी सल्तनत के शासक किस मूल के थे? तो अफगान मूल के थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद बहत्तर किससे संबंधित है? तो इसका संबंध है दोस्तों राष्ट्रपति की क्षमा करने की शक्ति से। राष्ट्रपति की क्षमा करने की शक्ति से संबंध है आर्टिकल 72 का। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? तो इवनिंग स्टार दोस्तों शुक्र ग्रह को कहा जाता है। याद रखना कौन से ग्रह को कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह को कहा जाता है। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती हो तो इसे लाइक जरूर करें, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.